नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव और स्वागत है आप सभी का प्राइम उत्तर प्रदेश में। तो खबरों का सिलसिला शुरू करते हो। पहली खबर यहाँ राजधानी Lucknow से है कि आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह की गिरफ्तारी के बाद आम आदमी पार्टी लगातार आंदोलन करती नजर आ रही है। इसी कड़ी में आम आदमी पार्टी प्रदेश के 25 लाख घरों में दस्तक देगी। पार्टी कहना है कि वो इस बहाने यूपी प्रभारी और राज्यसभा सांसद संजय सिंह की गिरफ्तारी का सच लोगों को बताएगी। गौरतलब है कि पूरे प्रदेश में आज से आम आदमी पार्टी सभी जिलों में अभियान चलाकर प्रथम चरण में 25 लाख घरों में दस्तक देगी। तो वहीं राजधानी Lucknow में जिलाध्यक्ष शिखर दीक्षित के नेतृत्व में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने निसारगंज में पर्चा अभियान चलाया। आप कार्यकर्ताओं ने घर घर जाकर वहां मौजूद लोगों को दो पन्ने दिए। साथ ही उन्हें बताया कि संजय सिंह की गिरफ्तारी केंद्र सरकार के इशारे पर की गई है।
आपने बोला कि धर्म और जाति से कुछ होता नहीं है, तो ये जागरूकता लोगों के अंदर कैसे लाएँगे आप?
देखिए, अ, इसीलिए हम, हमने एक पत्र बनाया है, एक pamphlet बनाया है जिसमें इन सारी बातों का जिक्र है। इसमें हम बता रहे हैं कि अ, देश को शिक्षा की ज़रूरत है, देश को रोजगार की ज़रूरत है। आप देखिए, अ, देश को विकास की ज़रूरत है, ना कि देश को धर्म और जात की ज़रूरत है। वो तो ऑलरेडी एक सेक्टर अलग है, है, है चल रहा है, लेकिन उससे माध्यम से राजनीति करना ये मतलब मुझे नहीं लगता इससे लोकतंत्र में कुछ होने वाला है। और मोदी जी ने इसको अपना हथियार बना लिया है, लोगों की भावनाओं के साथ खेल करके वो सत्ता में रह, बने रहना चाहते हैं। इससे देश का क्या होगा? देश तो बर्बाद हो रहा है ना पूरी तरीके से।
खबर Lucknow से, पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई के लिए भारतीय सेना की जासूसी करने वाले आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। आरोपी बसीउल्लाह को यूपी एटीएस ने Lucknow से गिरफ्तार किया है। आपको बता दें, इससे पहले यूपी एसटीएफ ने 26 सितंबर को आईएसआई एजेंट शैलेश सिंह को भी गिरफ्तार किया था। उसी शैलेश सिंह की निशानदेही पर एटीएस ने एक और गिरफ्तारी की है। यूपी सरकार ने हलाल सर्टिफिकेट के साथ बेचे जाने वाले खाद्य एवं मेडिकल उत्पादों की बिक्री पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। साथ ही हलाल सर्टिफिकेट सामान पर रोक लगाए के लिए प्रशासन को सख्त निर्देश भी दे दिए। इसी कड़ी में मुरादाबाद में खाद्य विभाग की टीम ने कई रेस्टोरेंट और सुपरमार्केटों में जाकर छापा मारा। इस दौरान खाद्य विभाग की टीम ने हलाल सर्टिफिकेट सामग्री इस्तेमाल किए जाने की लेकर भी तफ्तीश की, की और साथ ही ये भी बताया कि किचन में जो सामग्री इस्तेमाल की जा रही है उसे भी चेक किया जाएगा और लेकिन जांच में इस दौरान कोई भी खामी खाद्य विभाग की टीम को नहीं मिली है।
जो हलाल पैकेटों में लिखा हुआ आ रहा है, भारत खाद्य पदार्थों की शीर्षस्थ संस्था जो हमारी है, भारतीय खाद्य और मानक प्राधिकरण, उसमें इस प्रकार का कोई रेगुलेशन नहीं कि अलग से हलाल वर्ड का उसमें पैकेटों पे यूज़ किया जाए। ये एक समानांतर व्यवस्था चली जो कि एक्ट के विपरीत है। तो आयुक्त महोदया उत्तर प्रदेश Lucknow द्वारा आदेश मिला है कि इस तरह जितने भी पैकेट में जो समानांतर व्यवस्था चली हलाल लिखा हुआ, उस पर विधिक कार्रवाई करने के लिए हम लोग सभी लोग टीम बना के कर रहे हैं।
अभी तक कहीं कोई आपको मिला हो?
नहीं, अभी तक तो नहीं मिला। हम लोग सतत प्रयत्नशील हैं, फिर शाम को देखते हैं रिपोर्टिंग में।
पुलिस की कार्यप्रणाली सकते में रहती है। पुलिस की मनमानी कार्यप्रणाली के चलते अक्सर पुलिस विवादों के घेरों में रहती है, लेकिन कई बार इसका मानवीय चेहरा भी सामने आता रहता है। ऐसा ही पुलिस का एक मानवीय चेहरा देवरिया से सामने आया, जहां सदर कोतवाली थाना क्षेत्र के भटबलिया चौराहे के पास बाइक सवार पति पत्नी सड़क दुर्घटना में चोटिल हो गए थे, जहां एसपी के एस्कॉर्ट में चल रहे पुलिसकर्मियों ने महिला और पुरुष को अपने वाहन में बैठाकर जिला अस्पताल पहुंचाया। साथ ही दोनों का प्राथमिक उपचार कराकर घायलों को उनके घर तक छोड़ा। ऐसे में पुलिस की दरियादिली देखकर आसपास के लोगों ने खूब सराहा भी है। खबर गोंडा के परसपुर थाना क्षेत्र से है, जहां पर कलयुगी बेटे ही अपनी मां के जानी दुश्मन बने हुए हैं। दरअसल वैद्यमाने से जमीन अपने नाम करने के लिए दो सगे भाइयों ने अपनी मां को जमकर पीटा। वहीं तीसरा बेटा मां को बचाने में पूरी तरह लगा रहा। पूरा मामला परसपुर थाना क्षेत्र के कन्नीपुरवा गांव का है, जहां पिता की मौत के बाद जमीन अपने नाम करने के लिए कलयुगी बेटे अपनी मां पर लगातार जुर्म करते नजर आ रहे हैं। वहीं मारपीट से आहत मां ने थाने के चक्कर लगाती रही, एसपी तक गुहार लगाई, लेकिन बेटों पर कोई कार्रवाई भी नहीं हुई। तो आज के प्राइम उत्तर प्रदेश में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime tv.